हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों अब 2023 का जो साल है अब एंडिंग की ओर है, मतलब आईपीओज का भी 2023 का साल अब एंडिंग की ओर है। 2023 का साल काफ़ी बढ़िया रहा आईपीओज के लिए, मतलब काफ़ी ऐसे आईपीओज भी आए जिन्होंने हमें बहुत ही बढ़िया बम्पर रिटर्न बना के दिए, मतलब बहुत ही खुशी दी है उन आईपीओज ने। और कुछ आईपीओज ऐसे आए जिन्होंने हमें निराश भी किया है। काफ़ी लोगों को बहुत ही बढ़िया बढ़िया आईपीओज अलॉट हुए हैं, काफ़ी लोगों को बिल्कुल नहीं हुए हैं, और काफ़ी लोगों को ऐसे आईपीओज अलॉट हुए हैं जिन्होंने नुकसान दिया है। मतलब मिला जुला बढ़िया साल रहा है आईपीओज के लिए। तो इस IPO का 2023 का साल कैसा रहा उसका पूरा हम रिकैप देखेंगे, थोड़ा बहुत जानकारी लेंगे 2023 के साल के बारे में, मतलब आईपीओज के लिए ये साल कैसा रहा जानना तो काफी जरूरी हो जाता है क्योंकि हम आईपीओज इन्वेस्टर हैं, स्पेशली ये चैनल भी आईपीओज के लिए, तो थोड़ी बहुत हम जानकारी लेंगे। उसके अलावा दोस्तों आज इनोवा कैपटैब का IPO था, उसकी लिस्टिंग हमें काफी शॉकिंग देखने को मिली, काफी शॉकिंग भी थी और जाते जाते इनोवा कैपटैब का IPO काफी ज्यादा खुशियां देकर गया। मतलब 2023 के साल की जो एंडिंग है उसने अच्छी कर दी, खराब नहीं की है इनोवा कैपटैब की IPO ने। तो सारी जानकारी लेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले इनोवा कैपटैब का IPO आज लिस्टिंग बहुत ही शॉकिंग देखने को मिली, मतलब जिस हिसाब से GMP थी, क्योंकि बहुत टाइम से अभी अनिश्चितता का माहौल चल रहा है, करीबन 10-15 दिन हो गए हैं अनिश्चितताएं, मतलब आईपीओज GMP क्या चल रही होती है और लिस्टिंग किस हिसाब से होती है कुछ समझ में नहीं आता है। तो देखिए चार सौ अड़तालीस रुपए के अंदर तो इनोवा कैपटैब का IPO हमें अलॉट हुआ था, अलॉट हुआ था जो अलॉटमेंट की हमारी प्राइस थी, और चार सौ बावन रुपए के अंदर ही ओपन हुआ है। चार सौ बावन रुपए के अंदर ओपन हुआ है, मतलब एक परसेंट से कम का प्रॉफिट लिस्टिंग होने तक, मतलब ओपन होते ही एक परसेंट से कम का प्रॉफिट। और उसके बाद, हालांकि उसके बाद बहुत ही अच्छी इसने रफ्तार पकड़ी है, मतलब बीस परसेंट का इसने प्रॉफिट बना के दिया है। अपर सर्किट भी लगा है इस IPO पर, बीस परसेंट का मतलब लोगों को आज की तारीख में प्रॉफिट देखने को मिला, मतलब पांच सौ बयालीस रुपए तक इसने हाई बनाया था, लोगों को बीस परसेंट तक का बढ़िया प्रॉफिट भी देखने को मिला। मतलब लोगों के लिए तो एक शॉकिंग चीज है ना भाई, शुरुआत के अंदर अगर IPO जो है चार सौ अड़तालीस में अलॉट होता है, उसकी GMP दस से पंद्रह परसेंट के आसपास चल रही थी और चार सौ बावन पर ही ओपन होता है, मतलब एक परसेंट से कम का लिस्टिंग है, तो लोग तो थोड़े डर ही जाएंगे। अब डरेंगे तो कोई कोई सेलिंग भी कर लेंगे। अब ये तो भाई देखो आपको सोचना है कि आपको क्या करना है कि भाई ये तो खुद का प्रेजेंस ऑफ माइंड काम आता है कि भाई उस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए। कल मैंने लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी वाले वीडियो के अंदर पॉजिटिव्स नेगेटिव सारी चीजें क्लियर कर दी थी। अब क्या है कि अब काफी लोगों ने सेल भी कर दिया, काफी लोग उसको होल्ड भी करके बैठे। अब जिन लोगों ने होल्ड करके बैठे थे उनको तो बीस परसेंट जैसा प्रॉफिट देखने को मिल गया, और जो लोग डर के मारे सेल करके निकल गए उनको थोड़ा सा मतलब कम प्रॉफिट देखने को मिला। मतलब निराश होने वाली बात नहीं है, हर चीज सिखा के जाती है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हम किसी IPO में पर्टिकुलर उतना ही पैसा कमाएं, कुछ चीज सीखने को भी मिलती है। अब इस इंसिडेंट से आपको सीखने को भी मिलेगा कि भाई हमें आगे आईपीओ की लिस्टिंग होती है तो हमें किस तरह से स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, मतलब थोड़े बहुत शेयर सेल करने चाहिए या पूरे करने चाहिए, मतलब किस तरह की स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, ये आज के IPO से आपको सीखने को मिल गया होगा। ओवरऑल अच्छा लिस्टिंग गेंस मिल गया, मतलब खुलते ही तो लिस्टिंग गेंस नहीं मिला, पर धीरे धीरे करके इसने मतलब शेयर ने गति दिखा दी और जाते जाते मतलब जो 2023 का आखिरी IPO है काफ़ी बढ़िया खुशियां देकर गया है सभी लोगों को। आप लोगों ने क्या किया है, इनोवा कैपटैब के IPO को होल्ड किया है या लिस्टिंग गेंस लेकर एग्जिट हो गए हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को कितना प्रॉफिट हुआ है वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब दोस्तों जानते हैं 2023 के साल का पूरा रिकैप, पूरा नहीं मतलब थोड़ा बहुत रिकैप जानेंगे और पूरा रिकैप मैं अगले आने वाले जो वीडियोस हैं उनके अंदर आपको बताता रहूंगा। आपका ये साल कैसा रहा आईपीओस के लिए, कौन कौन से अच्छे अच्छे आईपीओस अलॉट हुए हैं, कितना प्रॉफिट आपने कमाया है, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। काफी लोग बिग एचएनआई कैटेगरी के अंदर अप्लाई करते हैं, तो बिग एचएनआई कैटेगरी वालों ने कितना पैसा कमाया है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, एक अंदाजा जरूर दीजिएगा। और ये आईपीओ का पूरा साल कैसा गया वो भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। पर्सनली मेरी बात करें तो 2023 के अंदर मुझे ज़्यादा आईपीओ अलॉट ही नहीं हुए हैं पर्सनली, और जो ज़्यादा आईपीओ अलॉट हुए हैं, मतलब कुछ एक आईपीओ अलॉट हुए थे, उन्होंने ज़्यादातर लॉस ही दिया है, मतलब वो बाद में चढ़े हैं, हालांकि IPO चढ़े हैं पर बाद में उन्होंने प्रॉफिट दिया है, धीरे धीरे करके प्रॉफिट दिया है। तो मेरा 2023 का साल कुछ खास नहीं गया, हालांकि पिछले जो साल थे 2021 का, 2022 का, वो तो थोड़ा ठीक गया था, पर 2023 का इतना अच्छा ही नहीं गया, मतलब अच्छे अच्छे आईपीओ अलॉट ही नहीं हुए हैं। हालांकि मैंने ट्राई तो खूब किया है big H N I, H N I category के अंदर। कभी कभार ऐसा होता है, देखिए आप में से काफ़ी लोग ऐसे होंगे जिनका इस साल खराब गया है, मतलब काफ़ी लोगों को IPO अलॉट नहीं हुए हैं, तो नहीं होते तो नहीं होते, अब क्या दिक्कत है, क्योंकि अब बहुत भारी मात्रा में आईपीओ लोग अप्लाई करते हैं, इसी कारण क्या है कि अब जो अलॉटमेंट के चांसेस है वो थोड़े से कम हो गए हैं। हालांकि 2021, 2022 के अंदर तो मुझे खूब आईपीओ अलॉट हुए थे, मुझे नहीं होता था, मेरे फैमिली मेंबर में किसी के भी हो जाता था, मतलब ऐसा तो कोई IPO होता नहीं था जो लिस्ट मतलब अलॉट नहीं होता था, अलॉट हो ही जाता था। पर ये थोड़ा साल ऐसा गया कि भाई मेरे भी अलॉट नहीं हुए, फैमिली मेंबर्स में भी ज़्यादा के अलॉट नहीं हुए। अब देखते हैं 2024 का साल कैसा जाता है और आपका ये 2023 का साल कैसा गया है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। काफ़ी लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे तो लोग भी पढ़ेंगे कमेंट्स, तो मज़ा आएगा। अब देखिए इस साल टोटल 57 आईपीओज आए, मतलब सत्तावन आईपीओज आए हैं इस साल 2023 के अंदर, मतलब ये सेकंड हाईएस्ट है। उससे पहले फर्स्ट नंबर पर कौन है, तो फर्स्ट नंबर पर है 2021 का साल। 2021 का वो साल जब कोविड वाला टाइम था, उसके आसपास मार्केट वापस रिकवर हो रहा था और उस टाइम सबसे ज्यादा आईपीओज ने रिटर्न भी बना के दिए थे 2021 के साल के अंदर, आपको याद भी होगा। और 2021 के बाद ही लोगों ने जमकर प्रॉफिट कमाना शुरू किया है, लोग शेयर मार्केट के अंदर इंटरेस्टेड रहे हैं। तो 2021 का साल नंबर वन पोजीशन पर है, सेकंड नंबर पर सत्तावन आईपीओ के साथ 2023 का साल है। मतलब इस साल 2023 के अंदर टोटल 57 सत्तावन आईपीओ आए हैं। 2021 के अंदर कितने आए थे, तो 63 तिरसठ आईपीओ आए थे, मतलब 6 आईपीओ थोड़े से ज्यादा आए थे 2021 के अंदर।
2021 के अंदर तिरसठ, सिक्सटी थ्री आईपीओ और 2023 के अंदर 57 आईपीओ। मतलब सारे ही सेक्टर से हमें अलग-अलग आईपीओ देखने को मिले हैं। और इस साल के जो रिटर्न है 2023 के अंदर वो भी सेकंड हाईएस्ट है। 2021 में सबसे ज्यादा आईपीओ ने रिटर्न बना के दिए थे और 2023 के अंदर मतलब सेकंड हाईएस्ट है, मतलब 80% के आसपास ओवरऑल प्रॉफिट देखने को मिला है IPO से। और 2021 के अंदर करीबन 100% से ऊपर का प्रॉफिट देखने को मिला था ओवरऑल IPO से। अब ये टोटल जो 57 आईपीओ आए, मतलब जो टोटल 57 आईपीओ आए, उनमें से कितने पैसे जुटाए गए, तो उसके अंदर 2023 का जो साल है वो उसमें चौथे नंबर पर आता है। तो टोटल जो पैसे जुटाए गए हैं, मतलब लगभग लगभग बता रहा हूं, अंदाजा बता रहा हूं, 2023 के अंदर उनपचास हजार चार सौ करोड़ रुपए जुटाए गए हैं। उनपचास हजार चार सौ करोड़ रुपए जो होता है चार सौ चौरानवे बिलियन रुपीस, इतने पैसे जुटाए गए हैं 2023 के अंदर। तो ये फोर्थ लार्जेस्ट ईयर है। और पहले नंबर पर कौन सा साल आता है? पहले नंबर पर वही 2021 का साल आता है। 1.2 लाख करोड़ रुपए लगाए गए थे 2021 के अंदर, मतलब इतने IPO से पैसे जुटाए गए थे 2021 के अंदर 1.2 लाख करोड़ रुपए। फिर सेकंड नंबर पर 2017 का साल था, 67,200 करोड़ रुपए जुटाए गए थे आईपीओ के द्वारा 2017 के अंदर सेकंड नंबर। थर्ड नंबर पर है 2022 का साल, 59,300 करोड़ रुपए जुटाए गए थे आईपीओ के द्वारा। थर्ड नंबर पर तीसरा साल, मतलब पिछला ही साल, वो भी आईपीओ के लिए काफी अच्छा गया था। अब 2021 से बाद से देख लीजिए आईपीओ के लिए काफी अच्छे साल जा रहे हैं। मैंने आपको कहा कि भाई 2021 के बाद शेयर मार्केट के अंदर भी तेजी है, इन्वेस्टर्स भी काफी बढ़ गए हैं और काफी ऐसे इन्वेस्टर्स होंगे जो कोविड के टाइम से ही आए हैं। और ये साल आईपीओ के लिए काफी अच्छा रहा। और इस साल सबसे बड़ा IPO कौन सा था? मैनकाइंड फार्मा का IPO सबसे बड़ा इश्यू साइज का IPO था, 4,326 करोड़ रुपए इसका इश्यू साइज था, सबसे बड़ा IPO मैनकाइंड फार्मा। और देखिए 2023 के साल की हम लिस्ट भी देखेंगे कि किस IPO ने सबसे ज्यादा रिटर्न्स बना के दिए, किस IPO ने कम रिटर्न बना के दिए, कौन सा IPO बेस्ट परफॉर्मेंस रहा, वो सारी चीजें हम क्या है कि अगले वीडियोस जो आएंगे उसके अंदर मैं सारी चीजें आपको बताऊंगा। और फिर दोस्तों एक और 2024 के अंदर अब एक नया Upcoming IPO आ सकता है, मतलब ये पहला IPO हो सकता है, मतलब अंदाजा है, फिक्स चीज नहीं है। ज्योति सीएनसी ऑटोमेशन का IPO, ये शायद 2024 के साल का पहला IPO हो सकता है। ये क्या करती है? सीएनसी ऑटोमेशन मशीन बनाती है। CNC machine generally metal cutting, plastic cutting के अंदर काम आती है। और इसका अगर कस्टमर बेस देखें तो बहुत ही बढ़िया शानदार है, जिसके अंदर इसरो, ब्रह्मोस मिसाइल जो आती है, टाटा और भी काफी बड़े बड़े कस्टमर जैसे बॉश वगैरह वो शामिल है। और उसके अलावा देश विदेश में, मतलब इंडिया से इंडिया से बाहर भी इसके कस्टमर्स हैं, अपना प्रोडक्ट्स वगैरह वहां पर सेल करती रहती है। और ये कंपनी राजकोट बेस्ड कंपनी है, राजकोट की कंपनी है। और फाइनेंशियली देखें तो फाइनेंशियली बहुत कमजोर कंपनी नजर आ रही है। बाकी रिव्यू वाले वीडियो के अंदर सारी चीजें क्लियर हो पाएगी। अब देखते हैं इसका IPO कब आता है, कौन सी डेट होती है। ये इश्यू साइज साइज इसका 1000 करोड़ रुपए के आसपास हो सकता है। बाकी सारी जानकारी और बाकी सारी जानकारी क्या है कि अब आने वाले टाइम में जो भी अनाउंसमेंट होती है उसके अंदर आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी, हेल्पफुल रही होगी और अच्छी लगी होगी। ये काफी अच्छा वीडियो था, पूरा रिकैप था इसके अंदर। मैंने आपको 2023 के रिलेटेड सारी जानकारी दी और पिछले जो आईपीओ थे 2021, 2022 उनके बारे में भी आपको जानकारी दी। और अगले जो वीडियोस आएंगे उनके अंदर मैं आपको बताऊंगा टॉप 5 IPOs कौन से रहे, टॉप वर्स्ट IPOs मतलब ऐसे IPOs जो सबसे खराब परफॉर्मेंस किया वो कौन से रहे, सारी चीजें हम क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। तब तक के लिए हमसे जुड़े रहिए। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।